यार तुम मेरी गर्लफ्रेंड हो। तुम्हारे साथ नहीं करूँगा तो किसके साथ करूँगा?
मुझे बॉयफ्रेंड चाहिए, लेकिन हवस का पुजारी नहीं।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे ullu web series janeanjanemein season five episode one और टू के बारे में। इस web series में स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि राज अपनी गर्लफ्रेंड काजल के साथ अपने कमरे में रोमांस करते रहता है। दोनों बहुत गर्म हो जाते हैं तो राज को कंट्रोल नहीं होता और वो काजल की पैंटी निकालने की कोशिश करता है। तो काजल गुस्से से खड़ी हो उठ जाती है और कहती है, तुमको बस अंदर डालने को चाहिए, तुम मुझसे प्यार नहीं करते, तुम अपनी हवस मिटाना चाहते हो, मुझे तुम्हारे साथ अब रिलेशनशिप में नहीं रहना, मुझे सच्चा प्यार करने वाला लौंडा चाहिए, ना कि तुम्हारे जैसा पेलू। और काजल वहां से चली जाती है। फिर अगले सीन में राज छत पर उदास होकर लेटा होता है और वहां उसका दोस्त आता है और राज से कहता है, क्या हुआ? राज उसे सब कुछ बता देता है और कहता है, मुझे दो दिन से नींद नहीं आ रही है यार। फिर उसका दोस्त उसे नींद की गोलियों की बोतल देता है और कहता है, कुछ दिन नींद की गोलियां खा, फिर सब अपने आप ठीक हो जाएगा। और राज से कहता है, इसके बाद किसी भी लड़की को पटाने से पहले जान लिया कर कि वो देगी क्या नहीं, तभी आगे बढ़ा कर, नहीं तो जिंदगी में हर बार तेरा ऐसे ही चूतिया कटते रहेगा। और उसका दोस्त वहां से निकल जाता है। फिर राज अपने कमरे में अकेला काजल की फोटोज देख रहा होता है। तभी वहां राज की हॉट एंड सेक्सी चाची की एंट्री होती है और वो राज से कहती है कि क्या हुआ, क्यों उदास लग रहे हो, कुछ हुआ क्या, तुम्हारी गर्लफ्रेंड के साथ झगड़ा हुआ क्या? हाँ चाची, काजल मुझे छोड़कर चली गई। और वो रोने लगता है। तो चाची राज को अपने सीने से लगाकर चुप कराती है। तभी चाची के संतरे राज के गालों को छूते हैं और राज की हवस जाग जाती है और वो सोचता है, मुझे तो सिर्फ पेलने के लिए औरत चाहिए, फिर वो काजल हो या कोई और, जब घर में ही पेलने को मिल जाए तो टेंशन किस बात का। फिर राज चाची के सपने देखने लगता है जिसमें वो चाची के साथ नहा रहा होता है, चाची को उठा उठा कर ले रहा होता है। फिर अचानक उसका सपना टूट जाता है और वो बौखला जाता है और चाची के दर्शन लेने चाची के कमरे में जाता है। तो वहां चाची चाचा के साथ सोई हुई होती है। राज चाची को देखता है और वहां से चला जाता है और अपने हाथ से अपना केला हिलाकर पानी निकाल देता है। दूसरे दिन सुबह सब लोग ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। वहां राज के माँ बाप, चाचा चाची सब होते हैं। राज की माँ उसके बाप से कहती है, चलो कहीं जाकर कुछ दिन रहकर आते हैं। तभी राज का बाप कहता है, कहाँ जाएंगे? ये बात सुनकर राज खुश हो जाता है और कहता है, ताऊ जी के पास चले जाओ मथुरा में। और उसकी माँ भी कहती है, हाँ वहीं जाते हैं। फिर राज का चाचा कहता है, मैं तो तीन दिन के लिए नासिक जा रहा हूँ, और अपने बीवी को कहता है बैग पैक करो। यह सुनकर तो राज के मन में लड्डू फूट जाता है और वो सोचता है यही मौका है चाची की लेने का। फिर चाची बैग पैक करती है और चाचा कमरे में जाता है और जाते जाते चाची को एक शॉट मार के नासिक चला जाता है। फिर राज सोचता है अब कैसे चाची की ले, क्या किया जाए वो दिमाग लगाता है। तो उसे गोलियों की याद आती है। वो रात में सबके खाने में नींद की गोलियां मिला देता है और रात में चाची के कमरे में जाकर चाची के सभी अंगों को कुत्ते की तरह सूंघता और चाटता है और कपड़े के ऊपर से ही अपना सामान चाची के शरीर को रगड़ता है और फिर बाथरूम में जाकर केले का पानी निकाल देता है। अगले दिन भी राज यही हरकत करता है, पर इस बार राज चाची की पैंटी आधी नीचे खींचकर ऊपर करना भूल जाता है और केले का पानी वहीं बेड के साइड में गिरा देता है, जहां पर चाची की चप्पल रखी होती है। दूसरे दिन सुबह जब चाची उठती है तो उसे अजीब सा महसूस होता है। वो अपनी पैंटी साड़ी सब एडजस्ट करके चप्पल पहनती है तो उसे चिपचिपा लगता है। फिर वो समझ जाती है कि किसी ने तो यहाँ पे आके मेरे साथ गेम किया है। फिर दूसरे सीन में चाचा नासिक से वापस आता है और रात में चाची के साथ रोमांस करता है और चाची की लेने जाता है तो चाची उसे इग्नोर करती है और उधर मुंह करके सो जाती है और अजीब सा चेहरा बना लेती है। फिर चाची अचानक से उठकर राज के कमरे में जाती है और राज को चिपक कर चूमने लगती है तो राज की फट जाती है और वो कहता है, चाची आप ये क्या कर रही हो? तो चाची कहती है, चुप कर साले, चूतिया मत बन, मुझे सब पता है। तू दो दिन से जो खाने में नींद की गोलियां डालकर सबको सुला रहा है और मेरे कमरे में मेरे साथ में आकर जो कर रहा है, मुझे सब कुछ पता है। कहानी का सस्पेंस ये होता है कि राज जब खाने में नींद की गोलियां डाल रहा होता है, उसी वक्त चाची उसे देख लेती है और चाची वो नींद की गोलियों वाला खाना न खाते हुए दूसरा खाना खाती है और राज को लगता है चाची गोलियां खाकर लुढ़क गई है और वो चाची के साथ कांड करता है, पर चाची येड़े बनकर पेड़े खाती है और राज को चूतिया बनाती है। यह सुनकर राज सुन्न हो जाता है और चाची राज को अपनी लेने के लिए कहती है और राज भी जमकर लेता है और एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये स्टोरी? अगर पसंद आई तो लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।